नमस्कार साथियों, न्यूज क्लिक के डेली राउंड अप में हम आपका स्वागत करते हैं। सबसे पहले आज की प्रमुख खबरें। कोरोना के बीते 24 घंटे में 19,000 से अधिक मामले। प्रसार भारती ने लगाया PTI पर राष्ट्र विरोधी रिपोर्टिंग का आरोप। पुलिस टॉर्चर की वजह से तमिलनाडु में दो लोगों की मौत। तो सबसे पहले खबर की शुरुआत करते हैं कोरोना के अपडेट से। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के उन्नीस हजार चार सौ उनसठ नए मामले दर्ज किए गए हैं। 380 मरीजों की मौत हो चुकी है और कोरोना से पीड़ित 12,010 मरीजों को स्वस्थ भी किया जा चुका है। देश भर में अब कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या पांच लाख अड़तालीस हजार तीन सौ अट्ठारह हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के मुताबिक अभी तक अंठावन दशमलव छह सात फीसदी यानी तीन लाख इक्कीस हजार सात सौ तेईस मरीजों को ठीक किया जा चुका है, लेकिन संक्रमण के कारण सोलह हजार चार सौ पचहत्तर मरीजों की मौत भी हो चुकी है। देश में कुल सक्रिय मामलों की संख्या यानी एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर दो लाख दस हजार एक सौ बीस हो गई है। Indian Council of Medical Research द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक अभी तक कुल तिरासी लाख अंठानवे हजार तीन सौ बासठ सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से एक लाख सत्तर हजार पांच सौ साठ सैंपल की जांच बीते 24 घंटे में हुई है। देश में प्रति 100 व्यक्ति टेस्टिंग पर औसतन 6 मरीज मिल रहे हैं। इस मामले में वह सबसे ज्यादा संक्रमित टॉप 5 देशों में तीसरे नंबर पर है। 100 टेस्टिंग पर 45 मरीज के साथ ब्राजील टॉप पर है। इसके बाद अमेरिका, रूस और ब्रिटेन का नंबर आता है। अब चलते हैं अगली खबर पर, जो आज की सबसे बड़ी खबर है। गलवान घाटी में 20 सैनिक शहीद हो चुके थे। इसके बाद सर्वदलीय बैठक बुलाई गई थी। प्रधानमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान कहा कि लद्दाख में भारत की संप्रभुता पर कोई आंच नहीं आई है। न वहां कोई हमारी सीमा में घुसा हुआ है, न ही हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कब्जे में है। प्रधानमंत्री के इस वक्तव्य पर खूब सवाल उठे। सेना से जुड़े लोग प्रधानमंत्री के इस वक्तव्य से बहुत निराश हुए। जानकारों ने कहा कि प्रधानमंत्री ने सेना के साहस का सम्मान नहीं किया है। कई जानकार तो इतना गुस्सा थे कि उन्होंने कहा कि अगर यह बात किसी दूसरे देश के प्रधानमंत्री ने की होती तो उस पर देशद्रोह का मामला दर्ज कर दिया जाता। सवाल यही था कि चीन की सेना ने भारतीय सीमा में अतिक्रमण किया, 20 जवान शहीद भी हो गए, तो लेकिन प्रधानमंत्री ने इसे स्वीकारा क्यों नहीं? इन सारे सवालों का जवाब PTI न्यूज एजेंसी में छपे बीजिंग में भारत के एम्बेसडर Vikram Misri के बयान से मिल गया है। भारत के एम्बेसडर ने कहा कि चीनी सेनाओं को लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की अपनी सीमा की तरफ लौट जाना चाहिए। एम्बेसडर के इस वक्तव्य का साफ मतलब है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi का वक्तव्य झूठ था।
PTI के छपे इस बयान के बाद प्रसार भारती के एक अफसर ने कहा कि PTI की राष्ट्र विरोधी रिपोर्टिंग की वजह से यह स्वीकार्य नहीं है कि उसके साथ संबंध बरकरार रखा जाए। PTI के व्यवहार की वजह से प्रसार भारती उसके साथ संबंध पर पुनर्विचार कर रहा है। उसे जल्द ही अंतिम फैसले की जानकारी दे दी जाएगी। मीडिया वेबसाइट द वायर ने इस मुद्दे पर लिखा है कि साल 2016 में तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली ने PTI के निदेशक मंडल में, यानी कि डायरेक्टरेट बोर्ड में, अपने चहेते तीन पत्रकारों को बैठाना चाहा था। उन्होंने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के मौजूदा प्रेस सचिव अशोक मलिक, हिंदुस्तान टाइम्स के शिशिर गुप्ता और फाइनेंशियल क्रॉनिकल्स के एम के बद्रीनाथ को PTI में बैठाना चाहा था। PTI ने इस प्रस्ताव को नकार दिया था। एक न्यूज एजेंसी होने के नाते PTI प्रसार भारती को खबरें मुहैया कराता है और इसकी एवज में प्रसार भारती को PTI से पैसा मिलता है। जाहिर सी बात है कि अगर सरकार की नाराजगी पर PTI से कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया जाता है तो PTI को भारी नुकसान पहुंचेगा। इस मुद्दे को समझने के बाद पहली नजर में हंसी आती है कि सच उजागर होने के बाद सरकार ने संदेश पहुंचाने वाले डाकिया पर कार्यवाही कर दिया, डाकिए को चुप कराने का फैसला लिया। लेकिन गंभीरता से सोचने पर यह सवाल उठता है कि सरकार चाहती क्या है? चीन के साथ सरकार क्या रवैया अपना रही है? चीन के साथ किस तरह की कूटनीति चली जा रही है जिसमें सच को ही छिपाने की कोशिश की जा रही है? आखिरकार सरकार क्या छिपाने की कोशिश कर रही है? क्या चीन की वजह से घरेलू राजनीति के मोहरे सरकार के खिलाफ जा सकते हैं, इसलिए चीन की सच्चाई छुपाई जा रही है? क्या ऐसा ही रवैया पाकिस्तान जैसे देश के साथ भी अपनाया जाता अगर यह बात उससे जुड़ी होती? इन सवालों के साथ बड़ा सवाल है कि क्या सरकार यह चाहती है कि सच सामने ना आए? अगर सच सामने आए तो वही सच सामने आए जिसे सरकार सच के तौर पर पेश करना चाहती है। अगर यह बात है तो जरा सोच कर देखिए कि उस समाज के लोगों का क्या होगा जिसमें सच और झूठ तय करने का तराजू केवल सरकार के पास हो। उस समाज में देशद्रोही कौन कहलाएगा और देशभक्त कौन कहलाएगा, इसके बारे में आप बखूबी सोच सकते हैं। हम सबने हिंदी फिल्में तो देखी ही होंगी और उसमें पुलिस टॉर्चर के सीन भी देखे होंगे। इस सीन के बारे में अगर ध्यान से सोचा जाता है तो यह निकल कर आता है कि इस सीन पर दर्शकों की भी सहमति होती है कि आरोपियों के साथ कठोर व्यवहार अपनाया जाना चाहिए। ऐसा करते ही हमें पता भी नहीं चलता और हम कठोरता के नाम पर पुलिस टॉर्चर और पुलिस क्रूरता को भी सामाजिक स्वीकृति देते रहते हैं, जिसकी स्वीकृति हमारा संविधान नहीं देता है।
एक सभ्य समाज नहीं देता है। हमारे संविधान का मूल अधिकार कहता है कि हर व्यक्ति को गरिमापूर्ण तरीके से जीने का अधिकार है, इसलिए आरोपियों के साथ भी ऐसा व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए जो उनकी गरिमापूर्ण जीवन पर चोट पहुंचाता है। सुप्रीम कोर्ट ने भी पुलिस टॉर्चर के खिलाफ कई फैसले दिए हैं, लेकिन हमारे समाज में पावर का खेल ऐसा है कि पुलिस जमकर अपनी हैसियत का नाजायज फायदा उठाती है और हम देखते रह जाते हैं। हमारी आवाज तब उठती है जब मामला सात समंदर पार किसी अजनबी से जुड़ा होता है। चर्चा की ताजा वजह तमिलनाडु में हुई दो हत्याएं हैं। तमिलनाडु के तूतीकोड़ी के करीब शाकुंतलम शहर में पुलिस हिरासत में पिता पी जयराज और बेटे बेनिक्स की हत्या के खिलाफ राज्य में आक्रोश की खबर है। दुकानदार पिता पुत्र की पुलिस हिरासत में मौत को अखबार पुलिस द्वारा पुलिस की बदले की कार्रवाई बता रहे हैं। मोबाइल फोन की दुकान करने वाले बासठ साल के जयराज ने लॉकडाउन में दुकान बंद करने के सवाल पर पुलिस पर कोई टिप्पणी कर दी थी। इसके खबर मिलते ही इसकी खबर मिलते ही पुलिस उन्हें पकड़ कर ले गई। पिता के बारे में यह खबर मिलने पर जब बेनिक्स थाने पहुंचा तो उसने देखा कि पिता को पुलिस वाले बुरी तरह मार रहे हैं। उसने उन्हें रोकने की कोशिश की, उसका नतीजा उसे मिला। दोनों को ही बुरी तरह जख्मी करने के बाद पुलिस गिरफ्तारी के लिए उन्हें मजिस्ट्रेट के पास ले गई। मजिस्ट्रेट ने इन दोनों को सामने से देखने की जहमत भी मोल नहीं ली। पहली मंजिल से झांक कर इन्हें पुलिस हिरासत में भेज दिया। इस बीच इनका खून बहता रहा। कोई आठ बार कपड़े बदले गए। दो रोज में ही पहले पिता और फिर बेटे की मौत हो गई। इस खबर की दूसरी चर्चा यह है कि शायद पुलिस वालों ने इनसे मोबाइल फोन जबरदस्ती से ले लिया था, जिसके पैसे मांगने की जुर्रत इन्होंने कर दी थी। पुलिस ने उसी हिमाकत के लिए इन्हें सबक सिखलाया है। दूध विक्रेताओं की शिकायत यह है कि लॉकडाउन के दौरान उनसे पुलिस वाले वसूली कर रहे हैं। इसलिए खबर यह भी आ रही है कि तमिलनाडु के दूध विक्रेता पुलिस वालों के घर दूध की सप्लाई न करने का फैसला करने पर विचार कर रहे हैं। तमिलनाडु की सारी राजनीतिक पार्टियां इस मसले पर एकजुट हैं। सरकार ने फौरी सम्मानजनक मुआवजा भी दिया है और इस मामले को सीबीआई जांच करवाने का फैसला भी लिया है।
सांताकुलम पुलिस थाने के इंस्पेक्टर को सस्पेंड भी कर दिया गया है। तूतीकोड़ी की सांसद कनिमोड़ी ने भी अपनी ओर से परिवार को सहायता का ऐलान किया है। कनिमोड़ी ने राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग को लिखे एक खत में पिछले दो सालों में पुलिस हिरासत में पंद्रह मौतों का जिक्र करते हुए शिकायत की है कि इनमें से एक भी व्यक्ति पर अब तक चार्जशीट दाखिल नहीं की गई है। इन दो हत्याओं की खबर के साथ ही United NGO campaign against torture की रिपोर्ट की खबर भी आई है। इसके मुताबिक अकेले 2019 में न्यायिक और पुलिस हिरासत में 1731 लोग मारे गए हैं। इनमें से पुलिस हिरासत में 125 लोग मारे गए हैं। सबसे अधिक 14 तमिलनाडु में और उसके बाद पंजाब में 11 लोग की मरने की खबर है। इनके बाद बिहार का नंबर है, लेकिन यह अखिल भारतीय संस्कृति है। गुजरात, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, केरल, छत्तीसगढ़, हरियाणा, उत्तराखंड, झारखंड और दूसरे राज्य इस बीमारी से बरी नहीं हैं। इस साल तो पुलिस की हिंसक कार्रवाइयों को सबने देखा। जामिया से लेकर मुस्लिम अलीगढ़ यूनिवर्सिटी तक पर पुलिसिया हमले के वीडियो यूट्यूब के गलियों में देखे जा सकते हैं। नागरिकता संशोधन विधेयक के खिलाफ होने वाले विरोध प्रदर्शनों में पुलिस का रवैया किसी से नहीं छुपा हुआ है। फैजान को घेर कर मारते हुए पुलिस की तस्वीर हमेशा जहन में उतर आती है और हमारे अंदर पुलिसिया दमन की हवा बहने लगती है। अब सवाल उठता है कि यह पुलिसिया दमन रुकेगा कैसे? तो जवाब है कि पुलिस सुधार से। लेकिन बात केवल पुलिस सुधार की नहीं है, सिटीजन फ्रेंडली पुलिस से भी नहीं बनेगी। वरिष्ठ टिप्पणीकार अपूर्वानंद लिखते हैं कि पुलिस की हिंसा को सिर्फ पुलिस सुधार कार्यक्रम से नहीं रोका जा सकता है। वह कुछ वैसी ही सामाजिक व्याधि है जैसे दहेज के लिए की जाने वाली हिंसा या हत्या। वह ताकतवर के पास हिंसा के अधिकार पर सवाल करके ही दूर की जा सकती है। ताकत के बेजा इस्तेमाल के खिलाफ सामाजिक जागरूकता के जरिए ही की जा सकती है। यह कानूनी मसला तो है, लेकिन यह हिंसा के प्रति सामाजिक नजरिए का सवाल है। अब चलते हैं अंतिम खबर की तरफ, जो अर्थव्यवस्था से जुड़ी हुई है और इस बात से जुड़ी हुई है कि भारतीय अर्थव्यवस्था किस तरह गर्त में जा रही है। अभी इसी पर IMF की रिपोर्ट आई है, जिसमें कहा गया है कि भारत की अर्थव्यवस्था की विकास दर बहुत कम रहने वाली है और इसमें सुधार करने के लिए वह तरीके अपनाने पड़ेंगे जो समाजवाद के तरीके हैं, जो नेहरूनियन समाजवाद के तरीके हैं, यानी कि पब्लिक स्पेंडिंग बढ़ाई जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च किया जाए और मजदूरी दर बढ़ाई जाए, लोगों को काम से बाहर ना निकाला जाए। इन सारे मुद्दों पर अपनी राय रख रहे हैं वरिष्ठ आर्थिक पत्रकार Aunindyo Chakravarty. सुनिए उनकी राय का यह हिस्सा।
IMF जो कि सारे सरकारों को कहती रहती है, उन्नीस नाइनटीन एट्टी से कहते आ रही है कि आप लोग खर्चा मत कीजिए, आप प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा दीजिए, वही IMF आज कह रही है कोविड नाइन्टीन के चलते कि आप जितने भी लोग हैं जिनके पास काम नहीं है उनको प्रोटेक्शन दीजिए, उनको कोई कैश दीजिए, उनका जिसको अंग्रेजी में डोल कहते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट कहते हैं, इसको बढ़ावा दीजिए, ज़्यादा लोगों को दीजिए क्योंकि बहुत सारे लोगों का नौकरी जाने वाला है। साथ में वो कह रही है कंपनियों को आप थोड़ा सा सब्सिडी दीजिए ताकि वो ताकि वो लोगों को अपना वेतन दे पाए, मजदूरी दे पाए, जिसको पेरोल असिस्टेंस कहा जाता है। ऐसा अमेरिका में हो रहा है, पेरोल असिस्टेंस दिया जा रहा है अमेरिका में, कंपनियों को लोन दिया जा रहा है, कहा जा रहा है अगर इस लोन को आप लोगों का वेतन देने में इस्तेमाल करेंगे तो आपको ये लोन वापस देना नहीं पड़ेगा। और इसके चलते अमेरिका में, मैंने पहले भी आपको कहा है, अमेरिका में इसके चलते रिकवरी ज़्यादा तेज़ी से आ रही है। जितने भी इकोनॉमिस्ट सोच रहे थे उससे अच्छा एक रिकवरी अमेरिका में हुआ है। साथ में IMF कह रही है कि आम आदमी को भी आप टैक्स कम कर दीजिए और जितने भी बिजनेस है जिनका घाटा हुआ है उनका भी थोड़ा टैक्स में छूट दीजिए। सरकार के टैक्स में छूट दे रही है, आ, मुझे जितना पता चल रहा है सरकार ने तो टैक्स बढ़ा दिया है। आप देखिए कि पेट्रोल डीजल पर सरकार ने टैक्स बढ़ा दिया है, जहां पे दुनिया भर में पेट्रोल डीजल के दाम घट रहे हैं, हमारे देश में बढ़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि सरकार टैक्स ज्यादा ले रही है। कहां छूट देना था वहां पर, वहां पर मोदी सरकार ज्यादा पैसे ले रही है। IMF ने सभी देशों को कहा कि आप पब्लिक से स्पेंडिंग बढ़ाइए, यानी कि लोगों को काम दीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पर स्पेंडिंग बढ़ाइए, प्राइवेट सेक्टर पे मत छोड़िए पूरा का पूरा, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर काम नहीं दे पाएगी। क्या ये मोदी सरकार कर रही है? हमें अभी तक नहीं दिख रहा है। हाँ, खैर गांव में कुछ स्कीम चलाए हैं जहां पे लोगों को वही वाली स्कीम है, मनरेगा है, ये स्कीम है, वो स्कीम है, जो बजट में पहले ही पैसे दे चुकी है, उन स्कीम में आ, मोदी सरकार ने कुछ पैसे जरूर दिए हैं और उससे कुछ लोगों को शायद काम मिलेगा और उस काम से ज्यादा वेतन नहीं है, बिल्कुल सबसिस्टेंस जिसको कहते हैं वैसा ही रहेगा। साथ में IMF कह रही है कि देखिए जब तक लोग वापस आएंगे काम में तब तक हो सकता है कि दुनिया की इकोनॉमी बदल जाए, यानी कि लोगों को इस वक्त ट्रेनिंग दिया जाना चाहिए, जितने भी मजदूर हैं उनको ट्रेनिंग दीजिए ताकि वो आने वाले पीढ़ी की जो इकोनॉमी है उसमें काम कर सके। और साथ में जितने भी कंपनियां हैं उनको आप छूट दीजिए अगर वो लोगों को काम पर रखेंगे। जितने भी कंपनियां नौकरी पर लोगों को रखेंगे उनको कोई ना कोई छूट दीजिए, जिसको हायरिंग इंसेंटिव किया जा कहा जाता है। चाहे कुछ सब्सिडी दे दीजिए इनपुट पर, अगर वो स्टील का स्टील खरीदती है, सीमेंट खरीदती है, उसको सस्ते में दे दीजिए सरकारी गोदामों से, या आप उनको टैक्स की छूट दिए। इसी से कोविड 19 से निकलने का चांस मिलेगा। लेकिन एक चीज आप याद रखिए, ये सारे जितने चीजें हैं ना, ये सब हमारे देश में पहले भी हो चुकी है। इसको नेहरूवियन सोशलिज्म कहा जाता था, वो 90 के दशक से पहले होता था, 80 के दशक से पहले होता था। हाँ, उस वो बिल्कुल मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो आ, बिल्कुल सब कुछ उसमें अच्छा था, लाइसेंस कोटा राज था, बुरा बहुत कुछ बुरा भी था, लेकिन इसको हमने 90 के दशक से पूरा पछाड़ दिया, छोड़ दिया है, उसी पे वापस जाना पड़ेगा। IMF भी खुद जो कह रही है वो एक तरीके से यही कह रही है। IMF जो दुनिया भर में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की बात करती थी, वो आज कह रही है कि सरकार को खर्चा बढ़ाना चाहिए, सरकार को इकोनॉमी में थोड़ा बहुत वापस आना चाहिए। खैर, क्या मोदी सरकार के पास पॉलिटिकल विल है ये करने का? क्या मोदी सरकार ये करने को तैयार होगी? खैर, इसी से पता चलेगा हमको कि और कितने दिन हमें अच्छे दिन का इंतजार करना पड़ेगा।
यह थी आज की प्रमुख खबरें। हमारी खबरों को पढ़ने के लिए आप न्यूज क्लिक के वेबसाइट, न्यूज क्लिक के फेसबुक पेज, न्यूज क्लिक के ट्विटर पेज से जुड़ सकते हैं और हमारे वीडियो को आप न्यूज क्लिक के यूट्यूब चैनल से देख सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज क्लिक।